Hello friends, welcome to Isha kitchen. तो चलिए आज हम बनाते हैं चॉकलेट गनाश। तो ये इसमें ज़्यादा सामानों की ज़रूरत नहीं पड़ती है, बस दो से तीन फ्रेश क्रीम चाहिए। जो अमूल की फ्रेश क्रीम आती है वही वाली लेनी है हमको। ये देखिए ये है, इसको हमने to two hundred M L लिया है। और फिर डार्क चॉकलेट, डार्क चॉकलेट अगर आप नहीं ले रहे हैं तो आप मिल्क चॉकलेट भी ले सकते हो। और दो बड़े चम्मच हमें बटर लेना है। तो बटर हम साइन के लिए डाल रहे हैं, अगर तो बटर को हमको साइन के लिए डालना है, अगर आप साइन चाहते हैं तो आपको बटर डालना ही होगा। तो अब हमने लिया है three hundred gram dark chocolate. अगर आप डार्क चॉकलेट नहीं ले रहे हैं तो आप मिल्क चॉकलेट से भी बना सकते हैं, या half half dark chocolate half milk chocolate ले लीजिए। तो इसको हमने पतला पतला स्लाइस में काट लिया, आप ग्रेट कर लीजिए या काट लीजिए, जो भी करना है कर लीजिए। इसके बाद हमको इसको मेल्ट करना है। तो मेल्ट हम डबल बॉयलर से भी कर सकते हैं या फिर आप माइक्रोवेव में थर्टी सेकंड के लिए रख करके भी कर सकते हैं। तो थर्टी सेकंड रखेंगे तो हमको दो से तीन बार में मेल्ट होगा, एक बार में एक मिनट में नहीं रखना है। तो अब ये जो हम अमूल क्रीम ली है टू हंड्रेड एम एल, तो इसको हमको सबसे पहले गर्म करना है। तो हमने गैस पे इसको चढ़ा दिया है। इसको गर्म करना कंटिन्यू ऐसे चलाते रहना है और स्लो फ्लेम पे, ये नहीं कि हाई हाई नहीं करना है। और जब तक इसमें अच्छे से बबल्स ना आ जाए, एकदम जैसे धुआँ जैसे खौलने लगे, तब आपको इसको गैस को बंद करना है। तो इसको कंटिन्यू ऐसे चलाते हुए आपको गर्म करना है। तो ये देखिए अब अच्छे से गर्म हो चुकी है। तो अब हम गैस बंद कर देंगे और इसको हमको सीधे जो चॉकलेट हमने लिया है उसमें डाल देंगे। तो सारा क्रीम इसमें डाल दीजिए और एक मिनट तक आपको बिल्कुल चलाना नहीं है, एक मिनट के बाद ही चलाना है। जब तक वो चॉकलेट क्रीम को ऐसे एब्जॉर्ब कर ले तब तक आपको छूना नहीं है इसको। अब इसके बाद हमको इसको मिक्स कर लेना है सारे चॉकलेट को। तो अगर जैसे ट्रफल भी बनता है सेम प्रोसेस से ही, पर ट्रफल में क्या होता है क्रीम कम डालते हैं जिससे वो थिक रहता है, उसे सेट करना पड़ता है। और गनाश को आपको सेट करने की ज़रूरत नहीं है, आपने इसको बनाया और नॉर्मल टेम्परेचर पे ही रखकर आप इसको यूज़ कर सकते हैं। तो अब इसमें बटर डाल दीजिए और अच्छे से मिक्स कर लीजिए। तो जब ट्रफल बनाते हैं तो उसको फ्रिज में हमको रखना रहता है, सेट हो जाता है तो उसके बाद हमको यूज़ करना रहता है। तो आप जितना क्रीम ज़्यादा डालेंगे उतना ये पोरिंग वाला बनेगा और जितना कम डालेंगे उतना थिक बनेगा ट्रफल की तरह। तो देखिए ये चॉकलेट गनाश बन के तैयार है। तो अब आप इसे यूज़ कर सकते हैं, चाहे डेकोरेशन में या किसी भी चीज़ में। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में हम फिर से आपसे मुलाकात करेंगे बहुत जल्द। तब तक के लिए बाय बाय।